नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिरपरी दोस्तु पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्वपून जानकारियों को ले करके आईए आज हम सभी कुछ एक ऐसे फायदों को जानते हैं जो की निम्बू से मिलते हैं जैसे कि ये बावसीर के रूप को दूर करने का रामबान इलाज है लेकिन आईए कुछ एक इसकी व्याख्या पहले जानते हैं हम निम्बू का प्रधान कार्य शरीर में व्याप्त विशों को बाहर निकालना है यह मुझ के स्वाद को ठीक करके भोजन के प्रति रूची पैदा करता है रक्त शुद्ध कर तवचा को नव और विटामिन सी रक्त विकारों को ठीक करता है निम्बू को पानी में निचोड़कर हर रोज सुबह सुबह भूखे पेट पीना ज्यादा लाब दायक है निम्बू को नमक में रखने से कई दिन तक ताजा बने रहते हैं एक चमच निम्बू का रस इतना ही शहद और अध दरक का रस मिलाकर हर रोज तीन बार चाटिये गैस नहीं बनेगी आपको अगर आपके पसीने में दुरगंध आती है तो निम्बू के पत्तों को पीस कर मलने से पसीने से दुरगंध दूर हो जाती है जहां कहीं दुरगंध युक्त पसीना आता हो विशेश कर बगल में ज पारी मिर्च कच्ची ही भोजन करते समय खाने से मलेरिया में लाब होता है बवासीर में तेज दर्द हो तो एक निम्बू का रस इतना ही पानी मिलाकर गलिसरीन सिरींज से गुदा में डालें और बाहर निकालें दर्द में लाब होगा आपको प्यास अधिक लगती हो तो पा पाना खाते समय नित्य खाईए बार बार थुकना बंध हो जाएगा पशाब अगर आपका पीला आता है तो पानी में निम्बू निचोड़ कर बार बार पीणे से पीला पेशाब होना ठीक हो जाता है अगर आपको उल्टी आ रही है तो निम्बू का रस एक चमच पानी एक चमच और ग्लुकोज एक चमच मिला कर एक एक घंटे से लीजिए उल्टी आनी बंध हो जाएगी हैजा के रोगियों के लिए हैजा के किटानू अमले यानि के खट्टे पदार्थों के सेवन से नश्ट हो जाते हैं निम्बू का रस प्याज का रस और शहद स से पहले एक गिलास पानी में आधा निम्बू एक चमच अद्रक का रस स्वाद के अनुसार नमक मिला कर पीने से लाब होता है निम्बू और भुना हुआ जीरा काला नमक और अद्रक सबकी चटनी बना कर खाने से भूख अच्छी लगती है वर्षा में भूख प्रायक कम लगती है उस समय ज्यादा लाफकारी है पेट दर्द अजिन अपच गैस अधिक खाना इत्यादी कानों से पेट दर्द हो तो एक कप गर्म पानी में निम्बू नी चोड़ें इसमें एक चमच चीनी जरा सा नमक पीसी हुई अजवाइन और जीरा मिला कर पियें पेट दर् धूप से जलन यदि धूप से रंग काला होता है तो आधा कप कच्छे निम्बू में आधा निम्बू नी चोड़कर मिला कर चेहरा हाथ पेरों पर लगाईए और मलिये धूप से जलने के दुश प्रभाव नश्ट हो जाएंगे शक्ति वर्धक गर्म पेय भी आपी से बना सकते हैं एक कप उबला हुआ पानी एक चूटकी सेंधा नमक एक चूटकी काला नमक एक चमच चिन्नी दस बुंद निम्बू का रस भुना और पिसा हुआ चोथाई चमच जीरा सब को मिला कर पीजिये यह पेय बहुत ही दर्द के अनुसार और परहेज के अनुसार घटाया बढ़ा सकते हैं आप यह बीमारी की अवस्था में भी ले सकते हैं इसे एक दिन में तीन बार तक हर रोज पीजिये दांत दर्द तीन लोगं को निम्बू के रस में पीशिये यदि दांत में छेद हो तो रुई के फोय में इसे लेकर दांत में भर दीजिये अन्य था उससे दांतों को मलिये दर्द दूर हो जाएगा अगर आपको हिचकी आ रही है तो एक निम्बू का रस एक कप गर्म पानी जरा सा काला नमक और एक चमच शहद मिला कर पीने से हिचकी आना बंद हो जाता है अगर आपको जमान मातरा में निम्बू का रस और नारियल का तेल मिला कर गर्म कीजिये यानि कि जितना निम्बू का रस लीजे उतना ही नारियल का तेल लीजे फिर इसे खुजली वाली जगह पर हर रोज तीन बार मलिये खुजली मिट जाएगी हथेलियां अगर आपकी खुर्दरी हो तो निम्बू का रस और एक चम्मच चीनी दोनों हथेली में लेकर दोनों हाथों से रगड़ें जब तक चीनी पिघल नहीं जाए हर रोज ऐसा करने से हथेली हम मुलाइम हो जाएंगी अगर आपको लू लग गया हो तो एक गिलास पानी में निम्बू नी चोड़िये और स्वाद के अनुसार पीसी हुई मिश्री डाल कर पीजिये इससे लू का प्रभाव कम हो जाता है अगर आपके फेस पर मुहा से आ गये हो तो निम्बू के रस में तील पीस कर चेहरे पर लेप कीजिये तीन घंटे बाद कर्म पानी से धोईए मुहा से ठीक हो जाएंगे तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए जो की निम्बू के फायदों पर बेसिकली थी कि हम इसके सहायता से किन-किन बिमारियों को अपने शरीर से दूर भगा सकते हैं या फिर आने से किन-किन बिमारियों की रोक थाम कर सकते हैं ये निम्बू एक सबसे बड़ी बात कि anti-inflammatory गुनों से भरपूर होता है जो कि आपकी रोग प्रतिरोधग शमता को बढ़ाता है जिसकी वज़ा से आपके बीमार होने के chances बहुत कम हो जाते हैं तो ये थी आज के हमारी जहानकारी आप सभी के लिए तो अगली बार हम आप इसे जुड़ेंगे दोस्तों कुछ एक और महत्तो पूंच जहानकारियों को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों